वीके न्यून राश्ट्र के नाम क्योंकि भाई अगर उनकी हवानियत पर कोई सवाल उठाने लगता है या कि पतरकार रिपोर्ट करने लगता है उनकी हवानियत को तो उनसे बरदाश नहीं होता वो कहता है यह सरकलम कर देंगे तुम्हारा चुप रहो नमस्कार आप देख रहें वीके न्यूज मैं हूँ आपके साथ तमनीश शर्मा खुद को आईस आईस कश्मीर बताने वाले एक समू ने पतरकार अधित्यराज कोल को जान से मारने की धमकी दी है इस समू ने बीजेपी सांसत गौतम गंबीर को भी धमकी भरा मेल भेजा था इस कश्मीर ने इस कश्मीरी पंडित पतरकार को अपना अगला निशाना बताया जनाब अधित्यर आपने हमारे खिलाफ को जाधा ही लिख दिया है कुछ दिन बाद आपको हम लंबी यातरा कराने वाले हैं आओ गभी श्री नगर एक अन्य स्क्रीनशॉट में कहा गया है क जल्दी हम तुमें मार देंगे साजा किये गई स्क्रीनशॉट में आईस आईस कश्मीर ने दावा किया कि कोल के बारे में सभी जानकारिया उसके पास है इसमें लिखा है हमारे पास सभी तरह की डिटेल्स हैं कहा रहते हो और अभी किस जगा पर हो बस कुछ दिन की बात है और उसके बाद तुमारा सर काट देंगे पत्रकार अनित्य राजकोल कश्मीर में अलगावाद और आतंगवाद के खिलाफ मुखर होकर लिखते रहते थे शाज यही बजा है कि इसलामिक चरम पंतियों की उनसे नफरत जो है और ज़दा बढ़ गई हाली में किश्मीर में नागरिकों को टार्गेट किया और उनके हत्या की इस तरह की खटनाएं खत्रों को और अधिक चंता जनक बना रही है गौरतलब है कि पूर्वी दिल्ली से बीज़ेपी सांसेद गौतम गंबीर को भी ISIS कश्मीर से धमकी मिली है उनने दिल्ली पुलिस से इसकी शिकायत की ह DCP Central श्वेता चुहान ने शिकायत मिलने की पुष्टी की है गंबीर को मिले एमेल में उनकी और उनके परिवार के हत्या करने की बात की गई है दिल्ली पुलिस ने गंबीर के आवाज के बार सुरक्षा जो है और ज़्यदा कड़ी कर दी है हलाकि ये बात भी सही है कि ISIS सिर और ना भारतिय सेना ने इनके गड़ में जाकर इनका सारा संगटनी खतम कर दिया तो नाम बदल देना क्योंकि भारतिय सेना जो है इस तरह की चीजों का इंतजारी करती रहते है कि कब ISIS कुछ गतिवीदी करे कब इनको पूरे ISIS को खतम करने का मौका मिल जाए और भारतिय सेना इसमें पूरी सक्रिय रहेगी आपको क्या लगता है हमारे कमेंट सेक्षिन में जुरू बताइए और देखे रहेए वीके न्यूज ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24x7 डिजिटल न्यूज चानल वीके न्यूज ज्राष्टर के नाप्ल